नमस्कार दोस्तों, हर साल सावन के महीने को सभी शिव भक्त एक त्योहार की तरह मनाते हैं और तरह तरह से देवादिदेव महादेव का पूजन अर्चन कर उनकी कृपा से मन वांछित फल प्राप्त भी करते हैं। वैसे तो सावन के अलावा भी शिव को बेलपत्र अर्पित किए जाते हैं, लेकिन सावन मास की बात ही कुछ और है। अगर सावन में ऐसे और इस विधि से शिव जी को बेलपत्र अर्पित किए जाएं तो प्रसन्न होकर महादेव भक्त जिस चीज़ की कामना करता है उसकी इच्छा पूरी कर देते हैं। ऐसे कई साक्ष्य भी हैं और कई प्रमाण भी हैं कि शिव जी अपने भक्तों की थोड़ी सी पूजा से ही बहुत खुश हो जाते हैं और मन वांछित फल देते हैं। शास्त्रों में उल्लेख आता है कि भगवान शिव के पूजन में बेलपत्र शिव जी को अर्पित की जाने वाली सबसे प्रिय वस्तु है। शिवलिंग पर बेलपत्र अर्पित करने से शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं महादेव। मान्यता है कि शिव की उपासना बिना बेलपत्र के पूरी नहीं होती। अगर आप भी देवों के देव महादेव की विशेष कृपा पाना चाहते हैं तो सावन मास में बेलपत्र को ऐसे अर्पित करना है। बेल के पेड़ की पत्तियों को बेलपत्र कहते हैं। बेलपत्र में तीन पत्तियां एक साथ जुड़ी होती हैं, लेकिन इन्हें एक ही पत्ती माना जाता है। फ्रेंड्स, बेलपत्र के छोटे पौधे को आप अपने घर में, टेरेस गार्डन में या बालकनी में बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। मैंने भी अपने छत पर बेलपत्र का पौधा लगाया है। जब यह यह पौधा आपके हाइट के बराबर हो जाएगा तो आप इसे किसी मंदिर में दान कर दीजिए या फिर कहीं बाहर इसे रोप दीजिए और फिर से लगा दीजिए और उस अपने गमले में फिर से एक छोटे से नए पौधे को लगा लीजिए। जो लोग अपने घर में शिवलिंग रखते हैं उनके लिए यह बहुत ही आसान हो जाता है। हर दिन आप ताज़ी पत्तियों को तोड़कर शिवलिंग पर चढ़ा सकते हैं। तो वास्तु के हिसाब से भी और घर में पॉजिटिविटी के अकॉर्डिंग भी देखा जाए तो यह बेलपत्र का पौधा घर में लगाना शुभ माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि भगवान शिव की पूजा बेलपत्र के बिना पूरी नहीं मानी जाती है। फ्रेंड्स, हम कई अपने पूर्वजों से भी सुनते आए हैं कि जब भी भगवान शिव की पूजा होती है तो हमें बेलपत्र जरूर चढ़ाना होता है। बेलपत्र पे राम राम लिख करके शिव जी को चढ़ाया जाता है। ब्रह्मा, विष्णु और शिव का साक्षात रूप है तीन मुखी रुद्राक्ष। ऐसी मान्यता है कि सावन में धारण करते ही होने लगता है चमत्कार। जब शिवलिंग पर बेलपत्र अर्पित करें तो आप इन बातों का विशेष ध्यान रखें। एक बेलपत्र में तीन पत्तियां होती हैं। पत्तियां कटी या टूटी हुई ना हो और ना ही उनमें कोई छेद हो, यानी कि यदि जिस पत्ती को आप चढ़ा रहे हो शिव जी पर, वह फ्रेश ताज़ी होनी चाहिए। वैसे तो बेलपत्र को धो करके भी वापस शिव जी पर चढ़ा दिया जाता है, बशर्ते कि पत्तियां गली हुई टूटी फूटी ना हो। भगवान शिव को बेलपत्र चिकनी ओर से नहीं अर्पित करते हैं। दोस्तों, वैसे तो आपको पता होगा, लेकिन फिर भी मैं बता देती हूँ, बेलपत्र को उल्टा करके ही शिव जी पर चढ़ाया जाता है। ऊपर का जो चिकना भाग होता है उसे शिव के तरफ यानी कि उल्टा करके रखा जाता है। एक ही बेलपत्र को जल से धोकर बार-बार भी चढ़ाया जा सकता है। एक साथ में ढेर सारी यानी कि इकट्ठी बेलपत्र ना चढ़ाएं। हमेशा एक एक करके ओम नमः शिवाय मंत्र का उच्चारण करते हुए ही बेलपत्र अर्पित करें। कई बार हम ऐसा सोचते हैं कि कितने बेलपत्र शिवलिंग पर चढ़ाएं। फ्रेंड्स, सात, एक, पाँच, सात, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन या एक सौ आठ की संख्या में ही बेलपत्र शिवलिंग पर अर्पित करें। एक सौ आठ की संख्या बहुत ही शुभ मानी जाती है। जिस माला से हम जप करते हैं या मंत्रों का जाप करते हैं, उसमें भी एक सौ आठ मोतियां होती हैं। सावन मास में बेलपत्र को शंकर जी पर चढ़ाना बहुत ही शुभ माना जाता है। ये तो अध्यात्म की बात हो गई। और यदि हम घर में पॉजिटिविटी की बात करें, कई सारे ऐसे पौधे हम अपने घर में लगाते हैं जिससे हमारे घर में एक अच्छा फ्रेश और पॉजिटिव वातावरण बना रहे। कई सारे पौधों में ये बेलपत्र भी एक ऐसा ही पौधा है। बेलपत्र को यदि आप ऊपर के तरफ बांध देते हैं तो वह रस्सी के सहारे ऊपर चढ़ता जाता है, जो एक पॉजिटिविटी और जीवन में तरक्की को दर्शाता है। ये ऐसी बेल है जो किसी सहारे से बहुत ही ऊंचाई तक चली जाती है। यदि आपके पास जगह है तो आप ज़मीन में लगाइए और इसे ऊपर की तरफ बांध दीजिए, जो घर में एक उन्नति को शो करेगा।
बेलपत्र के और कई लाभ हैं। बेलपत्र का केवल दैवीय प्रयोग ही नहीं, इससे अनेक रोग भी ठीक हो जाते हैं। बेलपत्र तमाम औषधियों में भी काम आता है। इसे खाने से सेहत से जुड़ी तमाम समस्याएं चुटकियों में हल हो जाती हैं। बेलपत्र का रस आंख में डालने से आंखों की ज्योति बढ़ती है। बेलपत्र का काढ़ा शहद में मिलाकर पीने से खांसी से राहत मिलती है। सुबह ग्यारह बेलपत्रों का रस पीने से पुराना सिर दर्द भी ठीक हो जाता है। और वैसे भी बेलपत्र का जो फल होता है, जो बेल होता है, हम सबको पता है वो हमारे पेट के लिए, हमारे पाचन तंत्र के लिए रामबाण की तरह काम करता है। उसके गुदे का शरबत बनाकर पीने से हमारे पेट की कई सारी बीमारियां दूर होती हैं। शायद इसलिए भी यदि हम इसे वैज्ञानिक दृष्टि से देखें तो बेलपत्र हमारे जीवन में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, यदि हम पौधे को लगाने के विषय में सोचते हैं तो। बिल्व वृक्ष या बेल का पेड़ हमारे लिए एक उपयोगी वनस्पति है जो हमारे कष्टों को दूर करता है। भगवान शिव को बिल्व वृक्ष की पत्तियां चढ़ाने का अर्थ होता है कि जीवन में हम भी लोगों के संकट में उनके काम आए, दूसरों के दुख के समय काम आने वाला व्यक्ति या वस्तु भगवान शिव को प्रिय है। औषधीय गुण की बात करें तो बिल्वपत्र का सेवन त्रिदोष यानी वात, वायु, पित्त, कफ व पाचन क्रिया के दोषों से पैदा बीमारियों से रक्षा करता है। यह त्वचा रोग और डायबिटीज़ के बुरे प्रभाव बढ़ने से भी रोकता है। दोस्तों, क्या आपको पता है शिव उपासना के प्रमुख दिन यानी सोमवार को बेलपत्र नहीं तोड़ना चाहिए। चतुर्थी, अष्टमी, नवमी, चतुर्दशी और अमावस्या को बेलपत्र नहीं तोड़ना चाहिए। ये जो तारीखें हैं इन्हें आप गूगल पे सर्च करोगे तो बहुत ही आसानी से आपको पता हो जाएगा कि इस महीने की चतुर्थी कब है, अष्टमी कब है, कब है, नवमी कब है। इस दिन को बेलपत्र नहीं तोड़ना चाहिए। किसी माह में संक्रा संक्रांति के दिन भी बिल्वपत्र तोड़ना उचित नहीं है। अगर इन तिथियों में शिव पूजा में बिल्वपत्र की आवश्यकता हो तो उसके लिए यह नियम है कि आप शिव पूजन में उपयोग किए गए बिल्वपत्र को फिर से धो करके शिव को अर्पित कर सकते हैं, बशर्ते कि वह जो बिल्वपत्र है वह गला हुआ ना हो, टूटा फूटा ना हो, देखने में साफ स्वच्छ लगे।
एक पौराणिक कथा के अनुसार नवासी हजार यानी एटी नाइन थाउजेंड ऋषियों ने महादेव को प्रसन्न करने की विधि परमपिता ब्रह्मा से पूछी तो ब्रह्मदेव ने बताया कि महादेव सौ कमल चढ़ाने से जितने प्रसन्न होते हैं उतना ही एक नील कमल चढ़ाने पर होते हैं। ऐसे ही एक हज़ार नील कमल के बराबर एक बेलपत्र और एक हज़ार बेलपत्र चढ़ाने के फल के बराबर एक समी पत्र का महत्व होता है। फ्रेंड्स, इस तरीके से बेलपत्र के पौधे को हम अपने घर में ज़रूर सावन में स्थान दें, छत पे लगा लें, छोटी बालकनी है तो छोटे कंटेनर में लगा लें। उचित देखभाल करने से ये बेलपत्र का पौधा आपके घर में खुशहाली लेकर आएगा और मुझे इसमें कोई नुकसान भी नहीं दिख रहा। हम यदि पेड़ पौधे के शौकीन हैं तो एक पौधा बेलपत्र का ही सही, और इसे तोड़कर बहुत ही आसानी से आप देवी देवता को भी चढ़ा सकते हो। तो इस पौधे को आप अपने घर में स्थान दीजिए। ये जानकारी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और भी किसी विषय पर यदि जानकारी चाहिए आप कमेंट सेक्शन में फ्री होकर के लिख सकते हैं। Thank you.